हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में। अभी हम लोग देखने वाले हैं nifty में कल कौन से लेवल इंपॉर्टेंट होंगे और कैसे ट्रेड किया जा सकता है। और हम लोगों ने लास्ट क्या डिस्कस किया था, तो मैंने कुछ हॉरिजॉन्टल लाइंस ड्रॉ करके रखे थे, तो आप लोग देखोगे उसने सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह परफेक्ट काम किया। तो हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था, ये अगर लेवल ब्रेक करता है तो पहला जो लेवल होगा हमारा ये होगा, और दूसरा लेवल ये, और तीसरा लेवल ये होगा। तीन लेवल्स की हम लोगों ने nifty में बात की थी। तो मार्केट की ओपनिंग लगभग इस लेवल पे हमारी हुई यहाँ पे, और यहाँ से नीचे की ओर गया, पहला सपोर्ट की तरह बिहेव किया, फिर ये ब्रेक करने के बाद नीचे तक आ गया। तो हम लोगों ने ये डिस्कस किया था। फिर देखोगे आप लोग कि ये लेवल जब ऊपर गया 400 का लेवल, तो यहाँ से फिर ये सपोर्ट की तरह मार्केट बिहेव करता हुआ नजर आया। तो आज expiry थी और हम लोगों ने डिस्कस भी किया था। तो और भी एक स्ट्रैटेजी जैसे मैंने आप लोगों से डिस्कस किया है कि अगर expiry को आप ट्रेड कर रहे हो तो आफ्टर 130 जिस भी साइड ब्रेक करता है तो आपको जीरो हीरो के लिए उधर मौका मिल सकता है और अच्छा खासा मौका मिलेगा। बट इस तरह के कंडीशन में देखोगे आप लोग कि ना इसने हाई ब्रेक किया ना ही लो ब्रेक किया, तो कुछ अच्छा जीरो हीरो नहीं मिला होगा। खैर अब आगे हम लोग बढ़ते हैं, कल के लिए अब डिस्कशन हम लोग देखते हैं, सिंपल रखते हैं। आ, कल के लिए कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट होगा, ये लेवल नीचे के लिए ये इंपॉर्टेंट होगा। ये लेवल कौन सा है हम लोग जरा देख लेते हैं। ये लेवल होगा हमारा 21,425 का लेवल। ये लेवल ब्रेक करते ही फिर हम लोग नीचे की ओर कहाँ कौन सा लेवल देखेंगे, पहला लेवल जो होगा हमारा ये होगा 21,380 का, और ये ब्रेक करेगा तो ये लेवल हम लोग फिर से लो देखेंगे। लो एक सपोर्ट की तरह हम लोगों का बिहेव करेगा, तो इसका ध्यान रखना है, ये एक सपोर्ट की तरह बिहेव करेगा और ये ब्रेक करेगा तभी आपको बेरिश होना है या पुट के बारे में सोचना है, अदरवाइज इसके ऊपर जब तक मार्केट है आपको बाय ऑन डीप के कंडीशन में ही सोचना है, तो ये ध्यान रखना। और ऊपर की अगर हम लोग बात करें तो ऊपर का सिंपल सा है, ये लेवल अगर क्रॉस करता है, यहाँ से एक छोटा सा ट्रेंड लाइन चलता हुआ नजर आएगा आप लोगों को, यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन नजर आएगा, यहाँ पे देखोगे आप लोग, तो ये इसको याद रखना है 21,500 का लेवल। ये अगर ऊपर की ओर जाता है तो पहला लेवल हमारा 21,550 का होगा, और उसके बाद हमारा जो दूसरा लेवल होगा, होल्ड अगर करता है हमारा 21,550 का लेवल, तो दूसरा जो हमारा लेवल होगा वो 650 का होगा। ठीक है, 650 के होल्ड करने के बाद ही हम लोग ऊपर के बारे में सोचेंगे और ऊपर के बारे में जो ऊपर के लेवल्स हैं उसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। तो ये सारे लेवल्स आप लोग ध्यान रखना। मैंने आप लोगों से कहा भी था कि इस तरह का हॉरिजॉन्टल लाइन आप लोग ड्रॉ करके रखो अपने चार्ट पे तो उससे हेल्प मिलेगी आप लोगों को। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने अच्छा किया होगा इस बेस पे। देखो, इस तरह से मैं उम्मीद करता हूँ कि अच्छे डिसीजंस ले पाओगे आप लोग, है ना। इससे ये नहीं है कि आप हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट इसको ट्रेड ले पाओगे इस इस पे, बट इससे एक अच्छा डिसीजन ले पाओगे। जैसे मान लो नीचे आया ये, मार्केट ऊपर गया, तो इस कंडीशन में यहाँ क्या होगा, आप यहाँ पुट के बारे में नहीं सोचोगे, क्योंकि हम लोगों ने लेवल डिस्कस किया है, ऐसे लेवल से पुट के बारे में नहीं सोचोगे। ये एक रेजिस्टेंस पे मान लो आप ट्राई करते तो एक अच्छा खासा पॉइंट भी मिल सकता था। तो इसलिए लेवल्स आप लोग ड्रॉ करके रखो और उस तरह से ही आप लोग ट्रेड कर सकते हो। अगला हम लोग देख लेते हैं bank nifty को देख लेते हैं। bank nifty में हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था, bank nifty में हम लोगों ने डिस्कस किया था ये लेवल ब्रेक करते ही अगला टारगेट हमारा कौन सा होगा, ये टारगेट होगा। ठीक है, हम लोगों ने डिस्कस किया था 488 का, तो थोड़ा और नीचे गया वहां से 430 के आसपास का, फिर वहां से रिकवर करता हुआ मार्केट नजर आया और ये एक से दो मिनट में ही ये हुआ है, है ना। तो रिकवर करता हुआ नजर आया और ये एक सपोर्ट की तरह बिहेव करेगा, हम लोगों ने हमेशा डिस्कस किया है और डिस्कस किया था उस दिन भी। तो ये लेवल जब सपोर्ट की तरह बिहेव करता हुआ नजर आया तो मैंने डिस्कस ये भी किया था कि मार्केट नीचे आता है, फिर जब ये ब्रेक करेगा तभी एंट्री करनी है। यहाँ से एंट्री करके मैंने यहाँ अगर मार्केट होता है तो हमारा अगला टारगेट क्या होगा, इस लेवल तक का होगा, ये 46,000 का लेवल होगा। आप लोग पीछे वीडियो भी देख सकते हो जाकर एनालिसिस वाली। तो हम लोगों ने ये डिस्कस किया था, क्योंकि एक बात का हमेशा ध्यान रखना आप लोग, गैप या मैंने पहले भी कहा है, आप लोग पुरानी वीडियोस में भी देख सकते हो कि गैप या लास्ट डे की क्लोजिंग एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह वर्क करती है। जैसे मान लो मार्केट यहाँ नीचे ओपन होती है और ये अगर यहाँ तक जाती है तो ये रेजिस्टेंस की तरह बिहेव करता है। देखो फेक ब्रेकआउट हुआ, नो डाउट इसमें एक फेक ब्रेकआउट हुआ, बट ऊपर की अगर हम लोग बात करें तो मैंने फोर्टी सिक्स फोर हंड्रेड के ऊपर ही डिस्कस किया था कि मार्केट स्ट्रांग होगा, अदरवाइज हम लोग सेल ऑन राइज के कंडीशन में ही रहेंगे। तो मार्केट ने एग्जैक्ट यहाँ से ये नीचे आया और फिर क्या हुआ, हमारा जो ये हॉरिजॉन्टल लाइन है यहाँ से ही सपोर्ट लेकर मार्केट ने यहाँ पे क्लोजिंग दे दी। तो कल की हम लोग बात कर लेते हैं, सिंपल रखते हैं। ये लेवल अगर क्रॉस करता है, ये लेवल कौन सा है, 800 का लेवल, 800 का लेवल अगर क्रॉस करता है, एक 15 मिनट का ग्रीन कैंडल यहाँ अगर आपको दिखता है, उसके हाई को ब्रेक करने के बाद आपका पहला टारगेट ये होना चाहिए 46 1।
एट्टी मान लो। पहला टारगेट ये होना चाहिए और ये अगर होल्ड करता है तो फिर हम लोग 46 400 का लेवल भी देख सकते हैं। उसके ऊपर ये लेवल क्रॉस करने के बाद ही हम लोग ऊपर उसके बारे में सोचेंगे। तब तक के लिए ऊपर के लेवल्स हमारे ये ही रहेंगे। इसमें ड्रॉ करके रखा है मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन, तो इसका भी ध्यान आप रख सकते हो। नीचे की बात करें तो ये जब तक ब्रेक नहीं करता है, ये एक सपोर्ट की तरह कल बिहेव कर सकता है। ये अगर ब्रेक नहीं करता है तब तक हम लोग बाय ऑन डिप के कंडीशन में ही रहेंगे। छोटा सा एसएल रखना है, इसके आसपास कहीं पकड़ते हो अगर तो छोटा सा एसएल होना चाहिए। और ये अगर लेवल ब्रेक करेगा तो फिर नीचे के जो लेवल्स हैं ये आप वहाँ तक भी देख सकते हो मार्केट को, मतलब 45,000 तक भी मार्केट 500 पॉइंट भी यहाँ से फिसल सकता है। तो ये ध्यान रखना है। ये लाइंस ड्रॉ करके रखो आप लोग। और लास्ट डे क्लोजिंग और इसको सपोर्ट रेजिस्टेंस की तरह वर्क करता है, ये भी आप लोग देखो। और इन चीज़ों को आप लोग चार्ट देखो। देखो बिना लर्निंग के एक बात का हमेशा ध्यान रखना कि विदाउट लर्निंग आप मार्केट में सरवाइव नहीं कर सकते हो, है ना। तो एक चीज और मैं आप लोगों से डिस्कस कर दूं कि मैंने हेज का एक कोर्स लॉन्च कर दिया है। काफ़ी अच्छे रिव्यू हैं उसके, मैं टेलीग्राम में शेयर भी करता हूं, कल की टेलीग्राम में भी आप लोगों ने देखा होगा। तो मैं उसमें हमेशा ये बताता हूं आपको वहां क्या-क्या मिलेगा या उस कोर्स से आप क्या-क्या सीखोगे। फर्स्ट, ओवर ट्रेडिंग से बचोगे, ठीक है, ओवर ट्रेडिंग नहीं करोगे, ओवर ट्रेडिंग नहीं करोगे, रूल आपका ब्रेक नहीं होगा, रूल ब्रेक नहीं होगा, है ना, रूल भी ब्रेक नहीं होगा। और क्या उसके फायदे हैं, आपका कैपिटल जो है वो सेफ रहेगा, कैपिटल आपका सेफ रहेगा। और ऑब्वियस है कोर्स में आप रूल के बेस पे करोगे तो डेफिनेटली प्रॉफिट भी बुक करोगे। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है। जो स्क्रीन ज़्यादा नहीं देख सकते हैं या देखना नहीं चाहते हैं या जो नेकेड ट्रेड पसंद नहीं करते हैं, टेंशन फ्री ट्रेड करना चाहते हैं, तो इस तरह ये हेज का कोर्स जो है आप उसमें एनरोल कर सकते हो। टेलीग्राम में डिटेल है, वहां जाकर आप देख सकते हो। तो कल सेंसेक्स की expiry है, जरा वो भी हम लोग देख लेते हैं कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट होंगे। देखो मार्केट हमेशा क्या करता है कि स्ट्रक्चर क्रिएट करता है, एक स्ट्रक्चर बनाता है, ठीक है। तो यहां से अगर मार्केट निकलेगा तो मिनिमम ये यहां तक पहुंचेगा ही पहुंचेगा, ये ध्यान रखना। ये जब होल्ड करेगा, ऊपर के बारे में अगर हम लोग सोचेंगे तो ये लेवल अगर होल्ड करेगा, लेवल कौन सा है जरा देख लेते हैं। ये लेवल है हमारा।
सेवेंटी वन फोर सिक्सटी का मानकर चलो, सेवेंटी वन फोर सिक्सटी का ये लेवल अगर होल्ड करता है तो फिर हम लोग ऊपर के जो टारगेट देखेंगे वो 600 होगा पहला, और दूसरा टारगेट सेवन वन एट हंड्रेड भी हो सकता है ऊपर के लिए। ये लेवल होल्ड करेगा तभी हम लोग फिर से ऊपर के लेवल्स भी देख सकते हैं, क्योंकि देखो आ, ये सारी जो लेवल हैं, ये जो स्विंग है, इन चीज़ों का भी आप लोग ध्यान रखो। यहाँ मान लो ये स्विंग है, ये अगर क्रॉस करता है तो ये यहाँ तक आ सकता है। क्यों? उसके पीछे कारण क्या है? क्योंकि यहाँ पे शॉर्ट करके रखा गया है मान लो, है ना, तो उनके एसएल यहाँ ही होंगे। एसएल अगर इनका जाएगा तो शॉर्ट्स जो है कवर होंगे, बाइंग होगी, तो मार्केट और ऊपर मूव करेगा, क्योंकि कल expiry है तो शॉर्ट्स कवरिंग और लॉन्ग अनवाइंडिंग वगैरह होती रहती है। नीचे के लेवल की अगर हम लोग बात करें तो ये लेवल यानी 71,000 का लेवल अगर ब्रेक करता है तो नीचे का पहला लेवल हम लोग डायरेक्ट नीचे का देखेंगे 70,600 का लेवल, और ये 600 ब्रेक करने के बाद तभी हम लोग नीचे के बारे में सोचेंगे, अदरवाइज नीचे के बारे में सोचना नहीं है, क्योंकि ये लेवल अब एक सपोर्ट की तरह बिहेव कर सकता है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है। और आप लोग जो सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करते हैं यहाँ पर, आप लोग ये भी कर सकते हो कि बैक टेस्ट भी कर सकते हो। और देखो चार्ट को जितना देखोगे उतना आपकी ट्रेडिंग में हेल्प होगी, है ना, उतना हेल्प होगी। आप स्टॉक के देख सकते हो और इंडेक्स के चार्ट देख सकते हो, सारे चार्ट्स को आप लोग रीड जरूर करो, क्योंकि लर्निंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एंड अगेन expiry में जो भी 15 मिनट का यूज करना है आपको, कैंडल 130 के बाद जो साइड ब्रेक करता है आ, उसकी तरफ आप जीरो हीरो का ट्रेड ले सकते हो। अगर हाई ब्रेक करता है तो आप सी में ट्रेड बना सकते हो, लो ब्रेक करता है तो पी में भी ट्रेड बना सकते हो। और बहुत सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को सिखाई है, रेंज भी आप लोगों को क्रिएट करना सिखाया है, आप लोग रेंज भी क्रिएट करके ड्रॉ करके ट्रेड कर सकते हो। रेंज वाली वीडियो आप लोग देख लेना, है ना। तो चलो, कोई भी डाउट हो अगर हो आप लोगों को तो कमेंट में पूछ सकते हो, उसको हम लोग क्लियर कर लेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय।